Hello students, welcome to the channel online study with DK. मैं नीलम, जिनके साथ आप अभी तक प्रिपरेशन करते आए हैं सब्जेक्ट maths के पेपर वन की। तो आज हम जो UPTET का पेपर होने वाला है ट्वेंटी एट ऑफ नवंबर को, हम उसके लिए कुछ UPTET के प्रीवियस ईयर्स के पेपर्स लेकर के आए हैं। तो आप इन पेपर्स को अगर सॉल्व करेंगे तो आपकी काफ़ी हेल्प होगी एग्ज़ाम के लिए। तो चलिए, हमारा जो पहला क्वेश्चन है हम वो देखते हैं कि समीकरण जो है आपका टू की power x plus five equal to की पावर एक्स प्लस थ्री में प्लस ट्वेल्व में एक्स का मान है। आपको इस समीकरण को सॉल्व करना है और x का मान निकालना है। तो इस तरह की जो इक्वेशन हो, इस तरह का जो समीकरण हो, इसे किस तरह से आप सॉल्व करेंगे। सबसे पहले तो हम जो टू की पावर वाली टर्म है उन्हें सेपरेट कर लेंगे, उन्हें अलग-अलग कर लेंगे। तो देखिए, मैंने ये वाली जो टर्म थी इसे भी इसी तरफ ट्रांसफ़र कर लिया। और जब हमारे आधार समान हो और गुणा वाला हो तब हमारी जो घातें होती हैं जुड़ती हैं, तो उस रूल को अप्लाई करते हुए मैंने इसे इस तरह से सेपरेट कर लिया। अब आप यहाँ पर देख सकते हैं कि टू की पावर एक्स दोनों में है तो मैंने दोनों में लिख लिया। टू की पावर फाइव माइनस टू की power three is equals to twelve. ये हो गया आपका टू की power five thirty two minus eight is equals to आपका ट्वेल्व। तो टू की पावर एक्स इंटू आपका ये हुआ twenty four is equals to twelve. आप यदि देखें तो ये ट्वेल्व अपॉन ट्वेंटी फोर हो जाएगा और ये टू टाइम कैंसिल, तो टू की पावर एक्स यदि ये टू ऊपर जाता है तो माइनस वन, तो x is equals to minus one हमने कंपेयर कर लिया। तो देखा मैंने क्वेश्चन किस तरह से किया और बहुत ही कम समय में इस क्वेश्चन को मैंने सॉल्व कर लिया। आप इस क्वेश्चन को और अच्छे से भी कर सकते हैं, आप अच्छे से समझिए और क्वेश्चन किस तरह से किया हुआ है आप इस चीज़ को नोट डाउन करिएगा। आपका सेकंड क्वेश्चन है, यदि व्यंजक x square minus two a x plus a square को एक्स प्लस ए से भाग दिया जाए तो चार शेष बचता है। आप देखिए यहाँ पर शेष बच रहा है चार और ए का मान निकालना है। तो आप इसे किस तरह से करेंगे कि जो आपको दिया हुआ है x प्लस ए, हम इसके इक्वल ज़ीरो करेंगे तो x की जो वैल्यू आपकी हो गई है माइनस ए। अब इस माइनस ए की जो वैल्यू है हम इस समीकरण में रख देंगे, इस व्यंजक में रख देंगे। तो x square minus two a x plus a square, x की ये वाला जो मान है इसे हम यहाँ पर रख देते हैं। तो माइनस ए का square minus two a into minus a plus a square, तो आपका ये माइनस ए का स्क्वायर हो जाएगा ए स्क्वायर, ये माइनस ए plus two a square plus two a square, तो ये आपका कितना हो गया फोर ए स्क्वायर।
और यहाँ पर क्या बोला है कि चार शेष बचता है तो चार हमने इक्वल कर दिया, तो ए स्क्वायर जो है वो हमारा क्या हो जाएगा फोर अपॉन फोर, ये कैंसिल हुए तो वन। और जब हम ए स्क्वायर है इसको हम रूट में, अगर हम वन को रूट में लिखेंगे तो ये हमारा क्या हो जाएगा प्लस माइनस वन। तो आपका जो आंसर होगा वो ऑप्शन नंबर बी आपका आंसर हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन है one plus two plus three plus dash dash ten minus fifty का मान है। देखिए यहाँ पर एक से लेकर दस तक का जो है सम दिया हुआ है, बाकी यहाँ पर फिर माइनस में फिफ्टी दिया हुआ है। तो आप सभी जानते हैं कि एन नंबरों का जो सम का जो फॉर्मूला होता है वो क्या होता है, N N plus one upon two. तो ये टेन नंबर हैं तो आपके टेन नंबर्स का सम का फॉर्मूला क्या होगा, ten ten plus one upon two, तो हम टू फाइव ज़ा टेन, तो आपका ये क्या हुआ फिफ्टी फाइव। और यहाँ माइनस क्या करना है फिफ्टी, तो फिफ्टी फाइव माइनस फिफ्टी आपका आंसर क्या हुआ यहाँ से फाइव। तो ऑप्शन नंबर बी आपका राइट आंसर हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। यदि प्रेक्षणों x, x plus three, x plus five, x plus seven, x plus ten का माध्य नौ है तथा अंतिम तीन प्रेक्षणों का माध्य है। देखिए आपको इन इन प्रेक्षणों का इन माध्य दिया हुआ है नौ है, तो अंतिम तीन प्रेक्षणों का माध्य निकालना है। तो देखिए यहाँ पर पांच जो प्रेक्षण थे उनका माध्य नौ दिया हुआ है, तो हमने इस तरह से लिया x plus x plus three plus x plus five plus x plus ten, ये हमारे पांच प्रेक्षण थे इसलिए हमने यहाँ पर फाइव लिया है और इक्वल में नाइन। अब हम क्या करेंगे, इसे सॉल्व करेंगे। वन टू थ्री फोर, हमारे फोर जो है यहाँ पर एक्स है, एक्स प्लस टेन तक लिया, एक्स प्लस सेवन यहाँ पर हमारा छूट गया है, तो हम ये एक्स प्लस सेवन भी यहाँ पर लेंगे। तो आपके हुए ये फाइव एक्स प्लस ट्वेंटी फाइव और नाइन इंटू फाइव आपका कितना हुआ फोर्टी फाइव। तो five x is equals to हमारा forty five minus twenty five, तो five x is equals to twenty. तो x is equals to हम डिवाइड लगाएंगे तो आपका क्या हो जाएगा फोर। अब यहाँ से जो x की वैल्यू फोर आई है, यहाँ पर बोला अंतिम तीन प्रेक्षण, मतलब x plus five, x plus seven और x प्लस टेन। तब हम तीन प्रेक्षण में रखते हैं, यदि x प्लस फाइव में रखेंगे तो फोर प्लस फाइव हमारा कितना हो जाएगा नाइन हो जाएगा। फिर इसके बाद है हमारा x प्लस सेवन, यदि आप x प्लस सेवन में रखेंगे तो फोर प्लस सेवन इलेवन हो जाएगा। फिर है x प्लस टेन, फिर आप फोर प्लस टेन करेंगे तो आपका फोर्टीन हो जाएगा। अब इन्होंने बोला है कि तीनों प्रेक्षणों का माध्य निकालना है। माध्य निकालना है मतलब आपका जो आंसर आया है उसका आपको माध्य भी निकालना है। तो nine plus eleven plus fourteen कितने प्रेक्षण हैं आपके? थ्री, टोटल थ्री प्रेक्षण है। तो हमने तीन से यहाँ पर डिवाइड किया। अब आप इन तीनों को अगर ऐड करेंगे तो इलेवन और नाइन आपका ट्वेंटी और ये थर्टी फोर, तो थर्टी फोर अपॉन थ्री आप यदि डिवाइड करेंगे तो थ्री वन जा थ्री, थ्री वन जा थ्री और ये वन, तो इलेवन वन अपॉन थ्री जो है आपका राइट आंसर हुआ, ये जो कि है आपका option number C. Next question है, यदि किसी चतुर्भुज के विकर्ण एक दूसरे को समकोण पर द्विभाजित करते हैं तो यह है। अब यहाँ पर बात हो रही है कि कोई चतुर्भुज है जिसका विकर्ण जो है एक दूसरे को समकोण पर विभाजित करते हैं। तो यहाँ मैं एक चतुर्भुज क्रिएट कर रही हूँ और जो कि विकर्ण है समकोण पर विभाजित कर रहा है। समकोण पर मतलब 90 90 का आपका यहाँ पर एंगल बन रहा है। और ये प्रॉपर्टी आपकी किसकी होती है? सम चतुर्भुज की प्रॉपर्टी होती है ये। वो आपका जो विकर्ण होते हैं वो एक दूसरे को 90 डिग्री पर काटते हैं। तो आपका जो आंसर हुआ सम चतुर्भुज। कार्तीय तल में बिंदु माइनस टू माइनस थ्री उसके किस पाद में स्थित होंगे? अब यहाँ पर कार्तीय तल की बात कर रहे हैं और दो बिंदु है माइनस टू और माइनस थ्री है। तो सबसे पहले तो यदि हम तल बनाते हैं, यदि मैं इस फर्स्ट वाले की बात करती हूँ तो यहाँ पर आपका x और y दोनों प्लस में होता है। यदि सेकंड क्वाड्रेंट की बात करते हैं तो आपका यहाँ पर जो x होता है माइनस में होता है, y होता है प्लस में होता है। थर्ड में आपका x और y दोनों ही माइनस में होता है और फोर्थ में आपका y माइनस में होता है और x प्लस में होता है। तो आपके ये दोनों माइनस में है, मतलब आपके थर्ड वाले पार्ट में आएंगे। तो जो ऑप्शन नंबर सी होगा वो आपका यहाँ पर राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। एक व्यक्ति अपनी यात्रा का दो पांचवा भाग ट्रेन से, एक तिहाई बस से, एक चौथाई कार से तथा शेष तीन किलोमीटर दूरी पैदल चला तो उसकी यात्रा कुल दूरी है, उसकी यात्रा की कुल दूरी है। तो सबसे पहले तो आपको यहाँ दिया हुआ है कि उसने दो बटे पाँच भाग किससे किया, ट्रेन से किया, एक तिहाई जो भाग था वो बस से किया और एक चौथाई जो भाग था वो कार से किया, और इन, इसके बाद जो दूरी आपकी बच गई वो उसने पैदल तीन किलोमीटर पार की। तो यदि हम यहाँ से देखें कि मान लो कि जो टोटल दूरी है आपकी एक्स है, अब इस टोटल दूरी में से हम इन सभी को माइनस कर दें तो x माइनस आपका टू अपॉन फाइव एक्स आपने ट्रेन से की, फिर इसके बाद वन अपॉन थ्री जो थी आपने बस से की, फिर इसके बाद वन अपॉन फोर जो थी आपने कार से दी। तो बाकी दूरी कितनी बच गई, थ्री किलोमीटर आपकी दूरी यहाँ पर बच गई। तब आप इन इस जो समीकरण मैंने जो बनाई है इस तरह से समीकरण बन जाती है।
और फिर शेष दूरी को हम इक्वल कर देते हैं। तो देखिए हम इसे सॉल्व करेंगे तो x माइनस हम इनका एलसीएम लेते हैं तो आपका कितना हो जाएगा यहाँ पर एलसीएम सिक्सटी, ठीक, एलसीएम आपका हो गया यहाँ पर सिक्सटी। तो आपने एलसीएम लिया और देखिए आपका यहाँ ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी और फिफ्टीन हो गया अपॉन सिक्सटी। अब हम इसे ऐड करेंगे तो x माइनस ये आपका हो गया fifty nine upon sixty x और इक्वल में आपका थ्री है। अब आप इन दोनों को सॉल्व करेंगे तो sixty x minus fifty nine x is equals to हम सिक्सटी मल्टीप्लाई थ्री कर देते हैं तो आपका ये एक्स इज इक्वल्स टू हो गया वन एट्टी किलो मीटर। तो x is equals to आपको क्या मिला यहाँ पर एक सौ अस्सी किलोमीटर, जो कि है आपके ऑप्शन नंबर सी में। तो आपको दूरी दी हुई थी सभी की, आपने सभी को सेपरेट किया, फिर टोटल में से माइनस किया और बची हुई दूरी को आपने इक्वेट किया। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका x plus one upon x equal five के लिए x square plus one upon x square का मान होगा। तो आपको इस क्वेश्चन में कोई एक वैल्यू दी हुई है और आपको x square plus one upon x square का मान निकालना है। तो देखिए सबसे पहले तो आपको a प्लस बी के होल स्क्वायर का फॉर्मूला यदि अच्छे से पता है तो आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। हम इस फॉर्मूले का यूज़ करेंगे। x plus one upon x का होल स्क्वायर किया मैंने यहाँ पर, तो आपको मिलेगा x square plus two x into one upon x plus one upon x square. X से x यहाँ आपका कैंसिल हो गया, x plus one upon x square ही बचा और x plus one upon x की जो वैल्यू दी हुई है आपको फाइव का स्क्वायर मतलब ट्वेंटी फाइव। तो आप यहाँ देख सकते हैं कि आपको यही वैल्यू फाइंड करनी थी x square plus one upon x की, जो कि आपका राइट आंसर हुआ ऑप्शन नंबर ए ट्वेंटी फाइव। निम्न विकल्पों में से कौन सा विकल्प x प्लस वाई का whole cube minus x cube plus y cube का गुणनखंड है? अब आपको ये बताना है कि इसका जो आंसर है उनमें से कौन सा गुणनखंड है। तब आप यहाँ पर क्या करेंगे, सबसे पहले तो आपको a प्लस बी का होल क्यूब का यदि फॉर्मूला अच्छे से याद है तो आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। तो a cube plus b cube plus three a b bracket में ए प्लस बी, आपका इस तरह का फॉर्मूला होता है। ये फॉर्मूला मैं यहाँ पर अप्लाई करने वाली हूँ। तो x प्लस वाई का cube minus x cube plus y cube, हम यहाँ पर फॉर्मूला अप्लाई करेंगे x cube plus y cube plus three x y और ब्रैकेट में x प्लस वाई और आपका ये वो माइनस X cube minus y cube, ये ब्रैकेट ओपन किया तो ये माइनस यहाँ पर हो गया। अब आप देख सकते हैं कि एक्स क्यूब और वाई क्यूब ये कैंसिल हो गए हैं और आपका यहाँ पर आया three x y x plus y. तो जो थ्री एक्स वाई है एक्स प्लस वाई है, यहाँ पर कहीं पर देखिए इनमें से कौन सा जो आ, है वो यहाँ मौजूद है, तो यहाँ पर देखिए नहीं है, यहाँ भी नहीं है, लेकिन यहाँ पर है। तो यहाँ पूछा गया है गुणनखंड है, तो थ्री एक्स वाई जो है इसका राइट आंसर हुआ। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। एक एन भुजा वाले बहुभुज के किसी शीर्ष से खींचे गए विकर्णों की संख्या के लिए व्यंजक है। एक एन भुजा वाले बहुभुज के किसी शीर्ष से खींचे गए विकर्णों की संख्या के लिए व्यंजक है। अब सबसे पहले तो जो एन भुजा वाले बहुभुज की बात है, तो एन भुजा वाला बहुभुज का जो सूत्र होता है विकर्ण का, वो होता है n n minus three upon two, और यहाँ बोला गया है संख्या के लिए व्यंजक है। तो कभी भी क्वेश्चन में पूरा यदि नहीं दिया है उसमें से आपको एन माइनस थ्री ही दिखाई दे रहा है तो आप इसे ही राइट आंसर लगाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, किसी पांच सदस्यों वाले परिवार की औसत आयु 20 वर्ष है। परिवार का सबसे छोटा जो सदस्य है वो 10 वर्ष का है। जब उससे छोटा सदस्य पैदा हुआ तब परिवार की औसत आयु क्या है? क्वेश्चन एक बार और रीड करेंगे कि किसी पांच सदस्य वाले परिवार की औसत आयु 20 वर्ष है। कितनी है औसत आयु? 20 वर्ष। और आपके कितने सदस्य हैं यहाँ पर? पाँच। तो आपकी औसत आयु हुई यहाँ पर 100 वर्ष। सभी की आयु कितनी हुई? 100 वर्ष। और फिर बोला है कि परिवार का सबसे छोटा सदस्य 10 वर्ष का है और जब उससे छोटा सदस्य पैदा हुआ तब परिवार की औसत आयु क्या है? तो यहाँ पर सबसे पहले तो यहाँ बोला गया है कि जो छोटा सदस्य है वो 10 वर्ष का है, मतलब 10 वर्ष पहले की आयु इन पांच लोगों की कितनी होगी? फाइव इंटू टेन, मतलब आपकी कितनी होगी? 100 माइनस पचास, मतलब हुई 10 साल पहले की आयु 50 वर्ष हुई। अब जब एक नया जो पैदा हुआ है सदस्य तब उसकी आयु कितनी होगी? तो जो पैदा हुआ सदस्य है उसे यदि हम ले लिए जाएं तब भी हमारे पांच ही मेंबर हुए, तब हम कितना? 10 वर्ष। तो इस तरह से जो आयु होगी वो होगी आपकी ऑप्शन नंबर ए 10 वर्ष। इस क्वेश्चन में कुछ भी नहीं था, आप सिर्फ ये देखें कि, कि औसत को किस तरह से इन्होंने सॉल्व किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका यहाँ पर, कोण ज्ञात करें जो अपने कोटि पूरक के बराबर है। अब यहाँ बात हो रही है कोटि पूरक की, तो कोटि पूरक क्या होते हैं?
जैसे कि कोई भी आप दो एंगल अगर ले लें तो कोटि पूरक टोटल आपका होता है 90 का। अब कोण ज्ञात करें, अगर ना एक कोण आपका टोटल आपका 90 है तो आपका दूसरा कोण तो 45 45 ही होगा। आप ऐसे भी समझ सकते हैं कि मान लो एक कोण आपका x है और दूसरा आपका 90 माइनस एक्स हुआ, क्योंकि टोटल जो होता है 90 होता है, तो आपका two x is equals to ninety होगा, तो x is equals to forty five. तो आपका जो राइट आंसर होगा कोटि पूरक कोण का इज फोर्टी फाइव. नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि three plus root of seven upon three minus four root of seven C plus D root of seven है, तो सी और डी का मान निकालना है, दोनों को आपस में प्लस करना है। तो इस टाइप का जो क्वेश्चन है आपको इसमें रैशनलाइज करना है, परिमेयकरण करना। और परिमेयकरण किस तरह से किया जाता है देखेंगे। परिमेयकरण करने के लिए हमें देखिए मैंने क्या किया, three plus root of seven upon three minus four root of seven. अब मैं three plus four root of seven से अंश और हर दोनों में गुणा कर दूंगी। हमने दोनों में गुणा किया, इन दोनों का आपस में मल्टीप्लाई, इन दोनों का आपस में मल्टीप्लाई, तो आपका थ्री थ्री ज़ा नाइन प्लस थ्री फोर ज़ा twelve root of seven plus three root of seven plus four into seven, root of seven into root of seven seven. और ये आपका a minus b, a plus b, तो थ्री का स्क्वायर नाइन और फोर इंटू फोर सिक्सटीन और सिक्सटीन और सेवन वन वन टू, तो आपका यहाँ पर कितना होगा thirty seven fifteen root of seven upon minus one zero three. और आप यहाँ पर देखेंगे कि आपको इससे सबसे पहले तो इसकी तुलना करना है, तो आप इसे सेपरेट करेंगे, अलग अलग करेंगे। One zero three minus fifteen upon one zero three और रूट ऑफ सेवन, तो ये आपका सी हो गया, ये आपका डी हो गया। अब आपको क्या निकालना है यहाँ से, सी प्लस डी, तो minus thirty seven upon one zero three और minus fifteen upon one zero three. तो आप इन दोनों को ऐड करेंगे तो थर्टी सेवन और फिफ्टीन होता है फिफ्टी टू और माइनस का होगा वन ज़ीरो थ्री, तो आपका यहाँ राइट आंसर क्या होगा, minus fifty two upon one zero three. अब हम इसी तरह इस क्वेश्चन को अच्छे से सॉल्व करेंगे तो आपको कभी भी कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका root of seven plus root of six bracket root of seven minus root of six plus two hundred का मान है। आप यहाँ पर देखेंगे कि ये ए प्लस बी और ए माइनस बी के अकॉर्डिंग वर्क हो रहा है, तब हम इसे a square minus b square के फॉर्म में लिख देंगे। तो आपका क्या होगा, रूट ऑफ सेवन का square minus root of six का स्क्वायर प्लस टू हंड्रेड और रूट ऑफ सेवन का स्क्वायर मतलब सेवन, सिक्स का स्क्वायर मतलब सिक्स, तो सेवन माइनस सिक्स कितना हुआ, वन प्लस टू हंड्रेड, मतलब आपका क्या हुआ टू ज़ीरो वन। और ऑप्शन नंबर ए आपका राइट आंसर है टू ज़ीरो वन।
अब आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि संख्याओं रूट ऑफ टू, फोर की power one by three, five raise to the power one by four, three raise to the power one by six में सबसे छोटी संख्या क्या है। तो आप यहाँ पर देखेंगे रूट ऑफ टू का मतलब यहाँ टू की पावर वन बाय टू है, बाकी सभी आपकी एज इट इज़ ही हैं। जब भी इस तरह का क्वेश्चन आए तो आप इन नंबरों को इग्नोर करते हुए इन नंबरों का आप जो कि पावर है इनमें आपका जो हर है इसका एलसीएम ले। तो यदि आप एलसीएम लेंगे यहाँ पर तो आपका जो एलसीएम होगा, तो आपको जब भी इस तरह की कंडीशन आती है तो जो हर है, हर का आपको एलसीएम लेना होगा। जैसे कि टू, थ्री, फोर और सिक्स का यदि आप एलसीएम लेंगे यहाँ पर तो आपका यहाँ पर एलसीएम होगा ट्वेल्व। अब हम क्या करेंगे, इस ट्वेल्व से सभी में यहाँ पर मल्टीप्लाई करेंगे। देखिए इस तरह से, तो जो पावर होगी आपकी वो एक पूर्णांक के फॉर्म में आ जाएगी। किस तरह से हो जाएगी, पूर्णांक में। देखिए टू की पावर सिक्स हो गई, इसे हम फोर की पावर थ्री फोर टाइम हो गया, फाइव की पावर थ्री और थ्री की पावर टू। अब यहाँ से आप सिंपली देख सकते हैं कि कौन सा नंबर आपको यहाँ बोला गया है, सबसे छोटी संख्या बताना है। तो ये होता है आपका सिक्सटी फोर, ये two fifty six, one twenty five और ये नाइन। तो सबसे छोटा नंबर आपका थ्री की पावर टू मतलब थ्री की पावर वन बाय सिक्स, जो ऑप्शन नंबर डी है आपका यहाँ पर राइट आंसर हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि संख्या five one three four five one three two four one six question mark तीन से विभाज्य है तो क्वेश्चन मार्क के स्थान पर सबसे बड़ा अंक होगा। तो जब भी इस तरह का क्वेश्चन आए तो विभाज्यता के नियम आपको पता होना चाहिए। तो थ्री से विभाज्यता का जो नियम है, इन सभी नंबर को यदि हम जोड़ें तो जो नंबर आए वो तीन से हमारा विभाज्य होना चाहिए। अब यहाँ पर पूछा गया है कि स्थान पर सबसे बड़ा अंक होगा, तो हम क्या करेंगे, देखिए सबसे पहले तो हम इन सभी को ऐड करेंगे, ठीक, plus four plus one plus six और ये रहा क्वेश्चन मार्क। तो आपका इनका एडिशन हुआ twenty two plus question mark. अब आपको यहाँ देखना है कि यहाँ कौन सा नंबर आएगा जो कि तीन से विभाज्य और सबसे बड़ा नंबर। अब आप देखें ट्वेंटी टू में यदि सेवन ऐड करेंगे तो ट्वेंटी नाइन जो कि आपका नहीं है विभाजित, ट्वेंटी सिक्स ऐड ट्वेंटी टू में सिक्स ऐड करेंगे तो ट्वेंटी एट वो भी थ्री से डिवाइड नहीं है, ट्वेंटी टू में अगर नाइन ऐड करेंगे तो थर्टी वन वो भी डिवाइड नहीं है, लेकिन यदि आप एट ऐड करेंगे तो आपका थर्टी और थर्टी जो है थ्री से डिवाइड है। तब इस कंडीशन में आपका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए एट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
दो प्राकृत संख्याओं छः अनुपात ग्यारह के अनुपात में है, यदि उनका लघुत्तम समावर्तक 462 हो तो महत्तम समावर्तक ज्ञात करें। दो प्राकृत संख्याएं जो कि इस अनुपात में हैं और उनका आपको लघुत्तम समावर्तक दिया हुआ है और आपको महत्तम समावर्तक निकालना है। तो यदि हम देखें कि दो संख्याएं हैं तो एक हमारी सिक्स एक्स हो गई और एक हमारी इलेवन एक्स हो गई। और यदि अब मैं आपसे एच सी एफ यहाँ पर पूछती हूँ तो एच सी एफ मतलब होता है कॉमन पार्ट, और कॉमन पार्ट इन दोनों में एक्स ही है। अब हम देखेंगे कि एल सी एम हम कैसे निकालेंगे। एल सी एम हम कैसे निकालेंगे, हम एक्स लेंगे, सिक्स लेंगे और इलेवन लेंगे, जो कि आपका है फोर सिक्सटी टू। तो आप इसे सॉल्व करेंगे तो four sixty two upon sixty six, जो कि आपका डिवाइड होगा सेवन टाइम। तो जो आपका एच सी एफ होगा वो क्या होगा यहाँ से सेवन, जो कि आपका ऑप्शन नंबर डी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, दो भाइयों की आयु का योग तथा अंतर दोनों ही ऋण संख्याएं हैं, यदि बड़े की उम्र जो है तेईस वर्ष है तो छोटे की उम्र क्या होगी। अब यहाँ पर बोला गया है ऋण संख्याएं, ऋण संख्याएं मतलब या तो वो खुद से डिवाइड हो या फिर वन से डिवाइड हो। तो सबसे पहले तो यहाँ पर हम ये चेक करेंगे कि ट्वेंटी थ्री जो है बड़े की है तो छोटे की क्या है। तो ट्वेंटी थ्री में योग और अंतर दोनों ही ऋण संख्याएं, तो हम 23 में क्या ऐड करें कि ऋण संख्याएं आए और क्या माइनस करें कि वो भी ऋण संख्या है। तो सबसे पहले मैं चेक करती हूँ 23 में 8 ऐड करके, तो देखिए यहाँ पर थर्टी वन, थर्टी वन जो है ये एक ऋण संख्या है, तो ये हो सकती है। फिर हम 23 में 12 ऐड करते हैं तो आपको मिलेगा यहाँ पर 35, लेकिन 35 एक ऋण संख्या नहीं है। फिर 23 में हम 18 ऐड करेंगे तो आपको मिल रहा है 41, तो ये एक ऋण संख्या है। लेकिन अब इन दोनों संख्याओं में ऋण संख्याएं आ गई हैं तो आप अंतर भी चेक करेंगे। तो अंतर कैसे चेक करेंगे, तो 23 माइनस एट यदि करते हैं तो आपको मिलता है 15, लेकिन 15 क्या एक ऋण संख्या है? नहीं है। अब 23 माइनस एटीन करेंगे तो आपको मिल रहा है 5 यहाँ पर, तो 5 एक ऋण संख्या है, आपका योग भी आया और अंतर भी आया, तो मतलब आपका जो राइट आंसर हुआ वो 18 ईयर हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि किन्हीं दो प्राकृत संख्याओं का योग 48 है तो उक्त संख्याओं का अनुपात कदापि नहीं हो सकता। अब यहाँ पर बोला गया है कि कोई भी दो संख्याएं हैं, प्राकृत संख्याओं का योग 48 है, तो इनमें से कौन सा अनुपात कदापि नहीं हो सकता, मतलब जो पूर्णांक नहीं आए उसके बारे में यहाँ पूछा गया है। तो हम चेक करेंगे यहाँ पर कि ऐसा कौन सा नंबर है जो कि पूर्णांक नहीं आ रहा है। तो सबसे पहला ही नंबर यदि हम लें तो थ्री एक्स और फाइव एक्स जो इनका जो एडिशन है 48 है, Eight x is equals to forty eight और एक्स इज इक्वल्स टू हमारा कितने टाइम, सिक्स टाइम हो गया, तो ये तो हो ही नहीं सकता, लेकिन क्योंकि इन्होंने पूछा है जो कि अनुपात कदापि नहीं है। फिर मैं नेक्स्ट चेक करूंगी फाइव और सेवन कितना होता है हमारा, फाइव एक्स और सेवन एक्स हमारा कितना हो गया ट्वेल्व एक्स और x is equals to four आ गया, ये भी नहीं हो सकता है। अब हम टू और फाइव चेक करते हैं तो two x plus five x is equals to forty eight और seven x is equals to forty eight, मतलब एक्स इज इक्वल्स टू होगा आपका फोर्टी एट अपॉन सेवन। तब हम यहाँ देखेंगे कि ये जो रेशो है एक पूर्णांक नहीं है, मतलब आपका जो डी ऑप्शन होगा वो यहाँ पर राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। एन के विषम पूर्णांक होने पर निम्नवत संख्याओं में कौन एक सम पूर्णांक है। एन कोई एक विषम पूर्णांक है, अगर आप इन संख्याओं में रखें तो वो एक सम पूर्णांक हो। तो सबसे पहले तो एन कोई भी एक विषम संख्या है, मान लो हमने थ्री ले ली। अब आप थ्री से यहाँ चेक करें, पहले ऑप्शन में थ्री थ्री जा हमारा कितना होता है नाइन, और नाइन माइनस वन एट, जो कि एक सम है क्या, नहीं है। नेक्स्ट चेक करेंगे, थ्री थ्री ज़ा नाइन, फाइव ज़ा forty five, forty five plus four forty nine, क्या एक सम है, नहीं है। थ्री इंटू नाइन मतलब twenty seven plus five, twenty seven plus five thirty two, thirty two एक सम नंबर है। आपको यही यही पूछा था कि एन की विषम वैल्यू लेने पर आपको सम वैल्यू कहाँ मिल रही है, तो three n square plus five. आप क्वेश्चंस का स्क्रीनशॉट लें या आप स्टॉप करके वीडियो को देखते चलेंगे तो आप और अच्छे से समझ पाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दो अंकों वाली संख्या के दोनों अंकों का योग नाइन है, यदि संख्या ट्वेंटी सेवन जोड़ दिया जाए तो अंकों का क्रम उलट जाता है, वह संख्या है। यहाँ पर आपको इस तरह के क्वेश्चन आप ऑप्शन से ही करें कि दो अंकों वाली संख्या के दोनों अंकों का योग नाइन है, तो देखिए यहाँ भी नाइन है, यहाँ भी नाइन, यहाँ भी, यहाँ भी, तो फर्स्ट कंडीशन तो सभी में फुलफिल है। अब यहाँ बोला जाए यदि संख्या में सत्ताईस जोड़ दिया जाए, चलिए हम सभी में सत्ताईस ऐड करते हैं। सत्ताईस ऐड किया हमने तो ये आपका हो गया सिक्सटी वन, ट्वेंटी सेवन में ऐड किया तो फिफ्टी फोर, सिक्सटी थ्री में ऐड किया तो आपका कितना हो जाएगा यहाँ पर ट्वेंटी सेवन और सिक्सटी थ्री नाइन्टी, और थर्टी सिक्स में आप ट्वेंटी सेवन ऐड करेंगे तो आपका सिक्सटी थ्री। तो इस तरह से हमने एक कंडीशन और देखी कि किस में फुलफिल हो रही है, जो कि है थर्टी सिक्स। तो इस तरह देखिए आपको टाइम भी नहीं लगा और ऑप्शन की हेल्प से आपने इसे सॉल्व कर लिया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि एक संख्या से एक बटे दो घटाया जाता है और तत्पश्चात एक बटे दो का गुणा किया जाता है तो संख्या एक बटे आठ बदल जाती है, वह संख्या है।
एक संख्या से एक बटे दो घटाया जाता है, तत्पश्चात एक बटे दो गुणा किया जाता है तो वह संख्या एक बटे आठ हो जाती है। अब आप इसे सॉल्व कर लेंगे, ये वन अपॉन टू यहाँ चला जाएगा तो टू अपॉन एट, ये फोर टाइम, तो x is equals to one upon two plus one upon four, तो x is equals to आप इसे सॉल्व करेंगे आपका थ्री अपॉन फोर, तो right answer is A three upon four. Radhika ने रुपये ट्वेंटी फाइव ज़ीरो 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 में एक कार खरीदी। अगले वर्ष इसकी कीमत दस परसेंट गिर गई तथा पुनः अगले वर्ष इसकी कीमत बारह परसेंट और गिर गई। इन दो वर्षों में कार की कीमत में संपूर्ण घटने का प्रतिशत है। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि यहाँ पर प्रतिशत में लगातार गिरावट आ रही है और यहाँ पर कुछ अमाउंट दिया हुआ है। तो जब भी ऐसे क्वेश्चन आए जिसमें प्रतिशत में लगातार गिरावट आती है तो इस अमाउंट का कोई भी महत्व नहीं होता है। क्यों? क्योंकि हम देख रहे हैं यहाँ पहले दस परसेंट की गिरावट हुई, गिरावट इसलिए माइनस, और ये बारह परसेंट की गिरावट हुई। तो इसके लिए आपका एक फॉर्मूला होता है x plus y plus x y upon hundred. तो यहाँ दोनों ही टाइम गिरावट हुई है तो आप यहाँ पर माइनस टेन माइनस ट्वेल्व और यहाँ दोनों का माइनस और माइनस प्लस होगा, मल्टीप्लाई अपॉन हंड्रेड। तो आप इसे सॉल्व करेंगे तो आपका कितना हो रहा है ट्वेंटी पॉइंट एट परसेंट। तो इस तरह से ये भी आपकी गिरावट को ही बता रहा है क्योंकि नेगेटिव साइन है। तो इस तरह से जब भी गिरावट होती है तो आप नेगेटिव साइन वाले आंसर को ही टिक लगाएंगे और नेगेटिव साइन ही लेकर के चलेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। काजोल एक घंटे में एक किताब का वन अपॉन थ्री भाग पढ़ती है, वह किताब को ढाई घंटे में पढ़ती है, तो इस किताब का कितना भाग पढ़ने को शेष बचता है? काजोल जो है वन आवर में एक घंटे में पढ़ रही है किताब का एक बटे तीन भाग, मतलब एक्स अपॉन थ्री भाग पढ़ रही है। अब आगे बोला कि उसने इतने घंटे में वह किताब को इतने घंटे में पढ़ती, मतलब पूरी किताब उसने टू वन बाय फाइव मतलब इलेवन अपॉन फाइव कितने भाग को, इस एक्स अपॉन थ्री को साथ में लेकर उसने इलेवन अपॉन फिफ्टीन जो भाग था वो पढ़ लिया। अब पूछ रहे हैं कि कितना भाग पढ़ने को शेष बचा, तो टोटल भाग था हमारा एक्स और हमारा बचा हुआ भाग हमारा हुआ x minus eleven upon five. तो आप इसे सॉल्व करेंगे तो आपका कितना होगा fifteen minus eleven is four upon fifteen. तो आपका राइट आंसर हुआ four upon fifteen, option number C.
नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, किन्हीं दो परिमेय संख्याओं के बीच कंडीशंस दी हुई हैं आपको, कोई परिमेय संख्या नहीं होती, केवल एक परिमेय संख्या होती है, अनंत परिमेय संख्याएँ होती हैं, केवल एक परिमेय संख्या और कोई अपरिमेय संख्या नहीं होती। अब यहाँ पर बात कर रहे हैं कि कोई भी दो परिमेय संख्याएँ हैं उनमें इनमें से क्या सही होगा। तो परिमेय संख्याएँ जो कि आप अनंत परिमेय संख्याएँ रखती हैं, आप कभी भी कोई भी दो परिमेय संख्याओं को लेते हैं और और परिमेय संख्या निकाल सकते हैं, भिन्न भिन्न परिमेय संख्याएँ आ जाती हैं। तो इस तरह से हम कहेंगे कि अनंत परिमेय संख्याएँ होती हैं। तो ऑप्शन नंबर सी आपका यहाँ पर राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि 65 और 117 का महत्तम समावर्तक 65m माइनस वन वन सेवन के रूप में दर्शाने योग्य हो तो m का मान निकालें। तो आपको यहाँ पर m का मान निकालना है और 65 और 117 का आपको महत्तम समावर्तक निकालना है। तो देखिए इस तरह के क्वेश्चन करने के लिए सबसे पहले तो हम इसे दो तरह से कर सकते हैं। दो तरह से किस तरह से, मतलब 65 और 117 का आप अलग अलग एलसीएम निकालें या फिर उसे भाग विधि से निकालें। तो मैं आपको दोनों मेथड बता देती हूँ। देखें आपको जानना ज़रूरी है दोनों मेथड। तो सबसे पहले तो आप 65 का यहाँ पर एलसीएम निकालेंगे तो ये 5 से 13 टाइम होगा और 13 से 1, और 117 का यदि आप निकालते हैं तो हम इसे 13 से डिवाइड करेंगे तो ये 9 टाइम होगा, फिर 3 3 जा 9 और 3 1 जा 3। तो यहाँ से यदि हम एलसीएम की बात करें, इसके एचसीएफ की बात करें, तो इसका जो कॉमन पार्ट होगा वो होगा आपका 13। तो ये कॉमन जो होगा आपका 13 होगा, तो इसका महत्तम समावर्तक जो होगा 13 होगा। अब यदि मैं इसको भाग विधि से चेक करूं, भाग विधि से चेक करें तो भाग विधि में क्या होता है, हम छोटा वाला जो नंबर है उससे उससे बड़े नंबर में डिवाइड लगाते हैं, भाग लगाते हैं। तो ये आपका एक ही बार में जाएगा और ये आपका 52, फिर 52 से हम 65 में, फिर 1 टाइम, फिर यहाँ पर 13 और ये 52 4 टाइम। तो आपका यहाँ पर से जो 13 हुआ वो महत्तम समावर्तक हो गया। अब यहाँ बोला गया है कि जो महत्तम समावर्तक है इस रूप में दर्शाया गया है। तो जो थर्टीन है आपका sixty five m minus one one seven के इक्वल होगा। अब हम वन वन सेवन को थर्टीन में ऐड करेंगे तो सिक्सटी फाइव एम इक्वल होगा आपका वन थ्री ज़ीरो, और यदि आप कैंसिल करते हैं तो एम की वैल्यू होगी आपकी टू। तो यहाँ से आपने एम का मान निकाल लिया है जो कि है टू, तो ऑप्शन नंबर बी होगा राइट आंसर। तो किस तरह से किया मैंने, आपको महत्तम समावर्तक दिया हुआ था, इन दोनों नंबरों का आपने महत्तम समावर्तक निकाल लिया और इक्वल कर दिया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक परिमेय संख्या फाइव अपॉन नाइनटीन बाय इसके योज्य प्रतिलोम के गुणनफल का गुणात्मक प्रतिलोम होगा। तो देखिए सबसे पहले तो योज्य प्रतिलोम क्या होता है, किसी भी संख्या का योज्य प्रतिलोम यदि निकालना है तो यदि वह संख्या धनात्मक है तो आप ऋणात्मक कर देंगे और ऋणात्मक है तो आप धनात्मक कर देंगे। तो जो फाइव अपॉन नाइनटीन है का योज्य प्रतिलोम क्या होगा, योज्य प्रतिलोम क्या होगा, माइनस फाइव अपॉन नाइनटीन। ठीक, मैंने क्या बोला कि यदि धनात्मक है तो आप ऋणात्मक कर देंगे। अब जो योज्य प्रतिलोम है इसका और इस संख्या का जो गुणनफल है, अब हम इनका गुणनफल निकालेंगे। तो देखिए हर एक वर्ड को पढ़ते हुए मैं पूरा सॉल्व कर रही हूँ। गुणनफल क्या होगा, five upon nineteen into minus five upon nineteen, तो कितना हो गया आपका minus twenty five upon three hundred eighty one. अब आगे बोला है कि जो आपका गुणनफल है इसका गुणात्मक प्रतिलोम। अब गुणात्मक प्रतिलोम क्या होता है, अंश को हर में बदलना और हर को अंश में बदलना। तो देखिए हम गुणात्मक प्रतिलोम कैसे निकालेंगे, ये आपका इसका अपोजिट हो गया बिल्कुल, अब माइनस का ये साइन। तो देखेंगे आंसर आपका कहाँ पर है, तो आंसर नंबर जो डी है minus three hundred eighty one upon twenty five आपका राइट आंसर हुआ। तो आप यहाँ देख सकते हैं मैंने योज्य प्रतिलोम भी बताया और गुणात्मक प्रतिलोम भी बता दिया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। आपको यहाँ पर पॉइंट में five point four seven into five point four seven minus four point five three multiply four point five three upon zero point nine four है का सरलीकृत मान होगा। आप यहाँ ध्यान से देखेंगे कि ये जो है नंबर रिपीट है, ये भी नंबर रिपीट है और इस तरह से दिखाई दे रहा है A square minus B square. तो हम इसे क्या लिख सकते हैं, A minus B and A plus B. तो आपका यहाँ पर क्या होगा, ये five point four seven minus four point five three और five point four seven plus four point five three और अपॉन में होगा आपका ज़ीरो पॉइंट नाइन फोर। तब आप इसे यदि सॉल्व करेंगे तो माइनस करना है और आपको प्लस करना है, तो जब आप इसे माइनस करेंगे तो आपको मिलेगा ज़ीरो पॉइंट नाइन फोर और ये आपका हुआ टेन, तो ज़ीरो पॉइंट नाइन फोर ये कैंसिल, तो आपका आंसर हुआ यहाँ से टेन। तो देखिए सिंपल क्वेश्चन को समझना था और सॉल्व करना था, जो कि फार्मूला बेस्ड ही था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ए की मासिक आय बी की आय से बीस परसेंट अधिक है, बी की आय सी की आय से तीस परसेंट है। यदि इन तीनों की सम्मिलित प्रतिमाह आय seventy four thousand seven hundred है तो सी की आय है। तो सबसे पहले तो इस तरह के क्वेश्चन को आप अच्छे से रीड करें और कोशिश करें कि हम कहाँ से स्टार्ट करें। सबसे मेन आपका है समझना। तो मैं यहाँ पर सबसे पहले तो मानूंगी, माना जो सी की आय है, जो सी की आय है वो क्या है यहाँ पर एक्स है। यदि सी की आय एक्स है तो बी की, सी की आय की थर्टी परसेंट हो तो थर्टी परसेंट ऑफ एक्स हो जाएगी, मतलब थ्री अपॉन टेन एक्स हो जाएगी। फिर यदि हम ए की बात करें तो जो ए की आय है बी की आय की बीस परसेंट है, तो थ्री अपॉन टेन का जो बीस परसेंट भाग है वो ए की आय है, तो ये आपका कैंसिल हो गया। तो इस तरह से three, three x upon twenty percent अधिक है, ट्वेंटी परसेंट अधिक मतलब आप इस आय में इस थ्री एक्स अपॉन टेन को भी ऐड कर देंगे तो आपका हो जाएगा nine x upon twenty five. अब जो तीनों की आय है इनका टोटल जो है seventy four thousand seven hundred है, seventy four thousand seven hundred है। तब हम इसे तीनों को ऐड करेंगे तो हमारा क्या हो जाएगा x plus three x upon ten plus nine x upon twenty five, जो कि है आपका seventy four thousand seven hundred. आप इसे सॉल्व कर सकते हैं एलसीएम लेकर और इसकी वैल्यू निकाल सकते हैं। जो x की वैल्यू होगी वही आपकी c की आय होगी। तो आप इसे एलसीएम लेंगे तो आपका जो एलसीएम है वो है फिफ्टी और यहाँ से फिफ्टी एक्स प्लस आप इसे कैंसिल करेंगे टेन फाइव ज़ा फिफ्टीन और एटीन एक्स और आपका seventy four thousand seven hundred equal हुआ। आप इसे ऐड करेंगे तो आपका हुआ एट्टी थ्री ऑफ आप इसे ऐड करेंगे तो eighty three upon fifty x जो कि इक्वल है आपका सेवेंटी फोर सेवन हंड्रेड के। तो आपकी एक्स की जो वैल्यू हुई कैंसिल करेंगे फोर्टी फाइव थाउजेंड। तो आपकी जो सी की आय है वो क्या हुई यहाँ से फोर्टी फाइव थाउजेंड। ठीक, अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। यदि झील की लंबाई और चौड़ाई क्रमशः 40 मीटर और 10 मीटर है तो इसमें 1200 घन मीटर पानी है, तो झील की गहराई ज्ञात कीजिए। तो सबसे पहले तो यहाँ पर 1200 घन मीटर मतलब इसका आयतन दिया हुआ है, ठीक, आयतन दिया हुआ है और आयतन क्या होता है, लंबाई चौड़ाई इंटू ऊंचाई या फिर आपकी गहराई, ठीक, जो कि है आपका यहाँ पर आयतन 1200, लंबाई दी है आपकी 40, चौड़ाई दी है आपको 10 और आपको गहराई ऊंचाई निकालनी है, ठीक। आप इसे कैंसिल कर सकते हैं और ये 4 से 3 टाइम, तो आपका यहाँ पर जो गहराई क्या हो गई यहाँ से 3 मीटर। तो क्वेश्चन में आपको दो वैल्यूज़ दी थी और वॉल्यूम दिया हुआ था, सिर्फ आपको एक वैल्यू फाइंड करनी थी, तो आपका जो आंसर हुआ 3 मीटर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि ए बी सी डी एक समचतुर्भुज है तब A C square plus B D square plus A B square होगा। A C square plus B D square is equals to two A B square होगा, या A C square plus B D square equal four A B square होगा, या A C square plus B D square equals to three A B square होगा। सबसे पहले तो हम एक समचतुर्भुज फाइंड करेंगे, समचतुर्भुज ड्रॉ करेंगे। तो मैंने ये समचतुर्भुज ड्रॉ कर लिया, ए बी सी और डी, और ये हो गए इसके विकर्ण ए सी और बी डी। अब इसके विकर्णों में संबंध बताना है। तो सबसे पहले तो यदि मैं इस ए बी का मान निकालती हूँ तब आपका ये होगा ए सी का स्क्वायर प्लस बी डी का स्क्वायर। ए बी का यदि हमें मान निकालना है तो ये होगा आपका विकर्ण के लिए फॉर्मूला होता है आपका ए वी यदि हमें निकालना है तो under root A C square plus B D square और अपॉन में टू। तो हम इसे सॉल्व करेंगे तो ये हुआ आपका two A B equal under root A C square plus B D square. यदि हम बोथ साइड स्क्वायर करेंगे तो फोर ए बी का स्क्वायर इक्वल ए सी का स्क्वायर प्लस बी डी का स्क्वायर। और आप यहाँ पर चेक करेंगे कि फोर ए बी का स्क्वायर कहाँ पर है, तो ऑप्शन नंबर सी आपका यहाँ पर राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है आपका दी गई आकृति में एक्स और वाई क्रमशः हैं।
अब आपको x और y की माप निकालनी है, क्या होंगे। सबसे पहले तो आप यदि इस आकृति को देखेंगे तो ये वाले जो एंगल हैं आपके शीर्ष अभिमुख कोण हैं, वर्टिकली अपोजिट कोण है, शीर्ष अभिमुख या वर्टिकली अपोजिट कोण है। तो यदि y ये वाला 80 है तो y की वैल्यू 80 होगी, और यदि y की वैल्यू 80 है तो आपका इन एंगल का जो सम होगा वो 180 होगा। यदि इनका सम 180 है तो x की वैल्यू आपकी कितनी होगी यहाँ से 50। तो आपका जो ऑप्शन नंबर ए है 50 और 80 राइट आंसर हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, एक एलिवेटर किसी चट्टान में सिक्स मीटर प्रति मिनट की गति से उतरता है। यदि एलिवेटर जमीन में स्तर से 10 मीटर ऊंचाई से उतरता है, जमीन के स्तर से 10 मीटर ऊंचाई से उतरता है तो साढ़े तीन सौ मीटर उतरने में लगा समय है। सबसे पहले तो एलिवेटर मतलब आपकी जो लिफ्ट है वो उतर रही है, ठीक है, ज़मीन में ऊपर की नीचे की ओर, और सिक्स मीटर प्रति मिनट, एक मीटर में वो सिक्स मिनट हमारी हो रही है। तो हम यहाँ पर देखेंगे कि वो सिक्स जो मीटर है, सिक्स मीटर है वो एक मिनट में तय कर रही है, सिक्स मीटर की दूरी एक मिनट में तय कर रही है, तो सिक्सटी मीटर की जो दूरी होगी वो कितने मिनट में तय करेगी, सिक्सटी मिनट में, और सिक्सटी मिनट मतलब वो वन आवर में तय करेगी। तो सीधा सीधा आपका यहाँ से आंसर हो गया एक घंटा। आप यहाँ पर देख सकते हैं कि किस तरह से किया मैंने। आपकी यदि वो सिक्स मीटर की दूरी एक मिनट में तय कर रही है तो सिक्सटी मीटर की दूरी आप कितने, सिक्सटी मिनट में मतलब वन आवर में। और यहाँ पर भी मैं आपको एक और चीज़ बता दूं कि जो दस मीटर है वो आपकी टोटल दूरी को मिला करके लिया गया है दस मीटर और ये साढ़े तीन सौ मीटर मतलब थ्री सिक्सटी, ये आपकी टोटल दूरी हो गई लिफ्ट की थ्री सिक्सटी, जो कि वो वन आवर में कंप्लीट करेगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, संख्याओं का महत्तम समावर्तक थर्टी फाइव और उनका लघुत्तम समावर्तक फाइव ट्वेंटी फाइव है। यदि उनमें से एक संख्या वन सेवेंटी फाइव है तो आप दूसरी संख्या निकालिए। सबसे पहले तो मैं आपको इसके लिए फॉर्मूला बताना चाहूँगी, जो कि मैं आपको पहले भी बता चुकी हूँ, पहले भी कई क्वेश्चंस में हमने इस फॉर्मूले को देखा है कि एच सी एफ जो होता है और एल सी एम जो होता है उनका मल्टीप्लिकेशन दो संख्याएं, मान लो एक संख्या ए है और दूसरी संख्या बी है, उनके गुणनफल के बराबर होता है। आपको इस क्वेश्चन में महत्तम समावर्तक दिया हुआ है और लघुत्तम समावर्तक दिया हुआ है और आपका एक नंबर दिया हुआ है, तो आपको यहाँ से दूसरा नंबर फाइंड करना है।
तो यदि हम इसे कैंसिल करें तो ये आपका कैंसिल होगा फाइव से, ये वन ज़ीरो फाइव टाइम कैंसिल हुआ और ये थर्टी फाइव और ये थर्टी फाइव से थर्टी फाइव कैंसिल, तो जो वी की वैल्यू हो गई आपका जो दूसरा नंबर हुआ वन ज़ीरो फाइव। तो आपका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी वन ज़ीरो फाइव। तो इस तरह से ये आपका इसमें बहुत ही इम्पोर्टेंट फार्मूला है जो आप याद रखेंगे तो आपको क्वेश्चन करने में एलसीएम एचसीएफ के कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। यदि कोई राशि फाइव परसेंट वार्षिक साधारण ब्याज की दर से छः वर्ष में छब्बीस सौ रुपये हो जाती है तो राशि है। सबसे पहले तो यहाँ पर एक राशि की बात हो रही है जो कि पाँच परसेंट वार्षिक साधारण ब्याज की दर से छः वर्ष में छब्बीस सौ रुपये हो जाती है। अब आपको ये जो छब्बीस से दिया हुआ है ये आपको अमाउंट दिया हुआ है। क्या दिया हुआ है? ये आपको अमाउंट दिया हुआ है कि छः वर्ष के पश्चात इतनी राशि हो गई। तो अमाउंट आपका क्या होता है, प्रिंसिपल और एसआई के इक्वल होता है इसके एडिशन के। तो आपका जो छब्बीस सौ रुपये है वो इन दोनों के योग के बराबर है। तब हम अगर एसआई की बात करें तो आपका क्या होता है, P into R into T upon hundred और यहाँ पर आपका जो कि है इक्वल छब्बीस सौ के। अब यहाँ से यदि मैं P को बाहर निकाल लूँ तो one plus R into T upon hundred होगा जो कि हमारा इक्वल होगा छब्बीस सौ के। अब आर और टी जो है हमें पाँच परसेंट और छः वर्ष दिया हुआ है, आपको पी की वैल्यू फाइंड करनी है तो one plus five into six upon hundred. आप इसे कैंसिल करेंगे तो ये ट्वेंटी और टू वन जा जीरो और ये थ्री टाइम मतलब थ्री अपॉन एट। तो आप यहाँ से सॉल्व करेंगे तो जो P की वैल्यू है वो आपकी सॉल्व करने पर मिल रही है टू थाउजेंड। ठीक, मेन चीज़ थी आपकी कि आपको क्वेश्चन में ये समझना कि ये वैल्यू आपको क्या दी हुई है, कितने वर्ष हैं, कितने दर दी हुई है। तो आपका जो राइट आंसर होगा वो ऑप्शन नंबर सी आपका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है टेन मीटर पर सेकेंड को किलोमीटर प्रति घंटे में बदलें। अब देखिए यहाँ पर दस मीटर प्रति सेकेंड को किलोमीटर प्रति आवर में बदलना है। तो जब भी मीटर पर सेकेंड से हमें बदलना है, मीटर पर सेकेंड से हम किलोमीटर पर आवर में चेंज करना है, तो आप उस नंबर में जो भी नंबर आप करने वाले हैं उसमें एटीन अपॉन फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे। जब एटीन अपॉन फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे तो वो नंबर आपका किलोमीटर पर आवर में या किलोमीटर प्रति घंटे में बदल जाएगा। आप यहाँ पर ten into eighteen upon five करेंगे, फाइव से ये टू टाइम कैंसिल हुआ, आपका थर्टी सिक्स किलोमीटर प्रति घंटे आंसर हो जाएगा। तो आशा करती हूँ कि आपको बहुत अच्छे से समझ में आ रहा होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, चित्र में एंगल बी जो कि आपका 70 डिग्री है और एंगल सी जो कि आपका 60 डिग्री है, ई बी सी का मध्य बिंदु है, बी सी का मध्य बिंदु है, एफ ए बी का मध्य बिंदु है, तो आपको एफ ई बी का मान निकालना है। एफ ई बी मतलब आपको इस ई का मान निकालना है। तो आप इस चित्र को ध्यान से देखें और मैं आपको इस तरह से एक और चित्र बताती हूँ। जैसे कि मान लो मैंने ए बी सी इसके समांतर डी ई रेखा ली, तब मैं आपको ये बताना चाह रही हूँ यहाँ पर कि जो ए ई है वो आपका इसके समांतर हो, ए ई और ई बी आप बी ई आपकी बराबर होगी, ए डी और डी सी आपकी बराबर होगी। यदि ये रेखाएं आपकी बराबर हैं तो इनने इन पर बनने वाले कोण भी बराबर होंगे। तब इस कंडीशन में आपकी एफ ए और ई सी जो रेखा है ये आपकी बराबर ही होंगी। तो अगर एंगल सी आपका 60 डिग्री है तो एंगल ई भी आपका 60 डिग्री होगा। तो आपका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी आपका राइट आंसर होगा। आशा करती हूँ कि आपको सभी क्वेश्चंस बहुत अच्छे से समझ में आए होंगे। आप इन सभी क्वेश्चंस को अच्छे से करें ताकि आपकी एग्ज़ाम की प्रिपरेशन बहुत अच्छे से हो सके। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चंस और लेकर के आने वाले हैं बहुत जल्द ही।